नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, रिसेंटली एक बहुत बहुत ही ज़्यादा एक शॉकिंग चीज़ हुई है। मैं पर्सनली इसको काफ़ी ज़्यादा फॉलो कर रहा था, लेकिन अब जाके इसमें जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स है वो हुई है। दरअसल हुआ क्या है कि ऑफिशियल गवर्नमेंट की तरफ से इसको लेके जो स्टेटमेंट्स है वो आने लगी हैं, आप लोग ऐसा कह सकते हो। इसीलिए अब मैंने इसके बारे में वीडियो बनाने की सोचा है। ये जो चीज़ जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में, इसके बारे में मैं पहले ही बता दूं, मेरे अकॉर्डिंग ये बहुत ही ज़्यादा गलत चीज़, बहुत ही ज़्यादा बड़ी बेवकूफ़ी, बहुत ही शॉकिंग चीज़ है ये। दरअसल एक तरीके से हुआ क्या है कि आप लोगों को पता होगा कि हाल में ही एक movie रिलीज़ हुई है, 21 जुलाई को ये जो movie है ये रिलीज़ हुई है, जिसका नाम है बवाल। और इसको लेके आप लोग कह सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा जो बवाल है वो ऑलरेडी मच चुका है। दरअसल हुआ क्या है, इससे बताने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि इस चीज़ को पहले इंडियन मीडिया कवर कर रहा था, इंडियन मीडिया ने इसके बारे में कहा था, फिर जो वेस्टर्न मीडिया वो इसको कवर करने लगा, फिर जो इजराइल, फिर जो ज्यूज़ की आप लोग कह सकते हो ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है, ह्यूमन राइट NGOs है, उनने इसके अगेंस्ट में बात करना शुरू किया। अब क्या हुआ है ना कि अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इसराइल की जो एम्बेसी है इंडिया में, उसकी तरफ से भी इसके अगेंस्ट में स्टेटमेंट आना शुरू हो चुका है। ऐसा कहा जा रहा है कि इस movie ने जो ज्यूस लोग हैं उनके सेंटिमेंट को बहुत ज़्यादा हर्ट किया है। कैसे, ये मैं आगे आप लोग को बताऊँगा। और उसी को लेके एक तरीके से आप लोग कह सकते हो कि ये स्टेटमेंट इसराइल की एम्बेसी से की तरफ से या फिर इस तरीके का जो क्रिटिसिज्म है इस movie को मिल रहा है। और ऐसा अगर आप लोग देखो ना, अभी तक हम लोग सुनते थे कि किसी हॉलीवुड movie के अगेंस्ट में क्रिटिसिज्म किया जा रहा है इंडिया की तरफ से, क्योंकि इसने ऐसा कहा जा रहा है कि हिंदू के रिलीजन को या फिर हिंदू के जो ओल्ड टेक्स्ट बुक्स हैं उनको डिसरिस्पेक्ट किया है। लेकिन अब इंडिया की एक movie को बाहर से आप लोग कह सकते हो कि इस तरीके से क्रिटिसाइज मिल रहा है, ये ठीक अपोजिट बात हो रही है, ऐसा कहा जा सकता है। तो क्या है ये इशू, क्यों एक छोटी सी movie ने आप लोग कह सकते हो पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड में, इवन कि इसराइल जैसी कंट्री में भी इतना ज़्यादा जो बवाल है वो मचा दिया है, और क्यों कहा जा रहा है कि ये movie जो है इसने ज्यूज़ के जो सेंटिमेंट्स है उनको हर्ट किया है, ये सब हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। बहुत कुछ आप लोग को जानने को समझने को मिलेगा इसमें, बस आपको एंड तक बने रहना है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। दरअसल हुआ क्या है ये जानने से पहले थोड़ा बहुत इस movie का जो प्लॉट है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। कोई भी यहाँ पर स्पॉइलर वगैरह नहीं देने वाला मैं, उसके लिए घबराना मत आप लोग। बस थोड़ा बहुत जो इसका प्लॉट है वो जानना जरूरी है ताकि ये जो टॉपिक है, ये जो इशू है, इसको आप लोग समझ पाओ। दरअसल होता क्या है ना कि इस movie में अजय दीक्षित, जिसका रोल प्ले कर रहे होते हैं वरुण धवन, ये लीड एक्टर है इस movie में। ये एक आप लोग कह सकते हो कि हिस्ट्री के जो टीचर हैं उसका रोल प्ले कर रहे हैं इस movie में। लखनऊ बेस्ड एक स्कूल में हिस्ट्री के टीचर होते हैं और जिसमें पढ़ाते वक्त आप लोग कह सकते हो कि एक बच्चे के साथ वर्ल्ड वॉर 2 से रिलेटेड एक डाउट को लेके इनका कुछ अनबन हो जाती है, जिसके बाद ये उस बच्चे को स्लैप कर देते हैं, उसको थप्पड़ मार देते हैं। दूसरा अगर आप लोग देखो तो इनकी जो मैरिड लाइफ होती है वो भी अच्छे से नहीं चल रही होती है, उसमें भी बहुत से इश्यूज होते हैं, इनकी वाइफ से अच्छी इनकी नहीं बन रही होती है।
तो उसको लेके भी ये काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। और ये जो बच्चा जिसको ये स्लैप करते हैं, बाद में पता चलता है कि ये लोकल एमएलए जो है उनका बेटा है, और इसके बाद से फिर आप लोग कह सकते हो कि इनको काफ़ी ज़्यादा डर लगता है। इसीलिए ये अपने वाइफ के साथ डिसाइड ये करते हैं कि ये कुछ दिन के लिए जो इंडिया है, लखनऊ कह लो आप लोग या इंडिया कह लो, इसको छोड़ के चले जाएंगे यूरोप, और वहाँ पर जो वर्ल्ड वॉर 2 से रिलेटेड जगह है, जो भी इवेंट्स हुए हैं, वो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जगह है वर्ल्ड वॉर 2 से रिलेटेड, उनको ये विजिट करेंगे। इनके पेरेंट्स को भी लगता है कि इससे हो सकता है कि इन दोनों के जो रिलेशन है उसमें भी थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट देखने को मिले, दोनों अच्छे से रहने लगे एक दूसरे के साथ, इसलिए इनके जो पेरेंट्स होते हैं वो भी इनको जाने के लिए अलाउ कर देते हैं, जिसके बाद ये फिर जाते भी हैं। वहाँ पर अगर आप लोग देखो तो जैसा कि इनका प्लान होता है कि वर्ल्ड वॉर 2 से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट जगह है उनको ये विजिट करेंगे, वैसा ये करते भी हैं। और जब भी आप लोग को पता होगा कि वर्ल्ड वॉर 2 का जिक्र होता है तब तब होलोकॉस्ट, जिसमें काफ़ी ज़्यादा ज्यूज जो थे उनको मार दिया गया था, उसका जिक्र जरूर आता है। 6 से 7 मिलियन ज्यूज जो थे, ऐसा कहा जाता है कि उनको मारा गया था ये इस होलोकॉस्ट में। इनको गैस चैम्बर में डाल दिया जाता है, या वहाँ पर फिर केमिकल गैस जो होती थी, जो टॉक्सिक गैस जो होती थी वो छोड़ दिया जाता है, जिसकी वजह से इनकी मौत हो जाती है। या फिर आप लोग देखो तो फोर्स्ड लेबर जो होता है वो इनसे कराया जाता है, काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव ये कराया जाता है, जबकि जब तक इनकी आप लोग कह सकते हो जान ही नहीं निकल जाती है। उसके अलावा भी बहुत से टेक्निक्स जो है ये अपनाते हैं, जो नाजीज होते हैं वो अपनाते हैं ज्यूस को मारने के लिए, जिसका नाम ये देते हैं ज्यूस सॉल्यूशन। दरअसल इनका मानना था कि हमारे पास जो ज्यूज़ हैं ये एक तरीके की प्रॉब्लम्स है, पूरे यूरोप में जो ज्यूज़ है ये एक तरीके की प्रॉब्लम है, इसीलिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये सॉल्यूशन जो है ये निकालते हैं कि सारे ज्यूज़ जो है उनको मार डालो इस तरीके से ताकि वो ख़त्म ही हो जाए। इस चीज़ को करने के लिए ये लोग कई कैंप्स लगाते हैं, कई इस तरीके की फैसिलिटीज़ जो है वो डेवलप करते हैं, जिसको एक्सटर्मिनेशन कैंप्स या फिर कहीं कहीं अगर आप लोग देखोगे तो होलोकॉस्ट कैंप्स, डेथ कैंप्स या फिर कंसंट्रेशन कैंप्स जो है वो कहा जाता है। इसमें दुनिया भर से, पूरे यूरोप से आप लोग कह सकते हो जो ज्यूस है वो पकड़ पकड़ के लाए जाते थे। बाद में ज्यूस लाने लगे थे। पहले जो इनकी एनिमी कंट्रीज़ होती थी जर्मनी की, उसके जो प्रिजनर्स होते थे, उसके जो लोग होते थे, उनको भी यहाँ पर ला के मारा जाता था। बाद में फिर जो ज्यूज़ है उनको ला के यहाँ पर मारा जाने लगा। तो पूरे यूरोप से आप लोग कह सकते हो जहाँ जहाँ जर्मनी का एम्पायर जो होता है वो विस्तार करता है, वहाँ से ज्यूज़ को लेके आया जाता है और फिर उनको इन कंसंट्रेशन कैंप में आप लोग कह सकते हो डाल दिया जाता है। और जैसे जैसे मैंने बताया कि या तो गैस के थ्रू साइनाइड गैस जो होती थी वो छोड़ के इनको मारा जाता है, या फिर बाकी तरीके से इनको पे जो बर्बरता है वो की जाती है, जो मर्डर है वो किया जाता है। और इस काम के लिए 6 ऐसे एक्सटर्मिनेशन कैंप जो है वो ये लोग बनाते हैं, जिसमें जिनके नाम जो है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। 6 मिलियन, 7 मिलियन ऐसा कहा जाता है कि जो ज्यूस है या फिर बाकी लोग हैं इस एक्सटर्मिनेशन कैंप में जो है वो मारे जाते हैं। और कहीं कहीं ये आप लोग को 2.7 मिलियन लिखा दिखेगा। तो कहने का मतलब है कि ये जो डाटा है ये कंफर्म नहीं है। 6 मिलियन मोस्टली आप लोग देखोगे तो बताया जाता है। और इसके बाद भी ये कहा जाता है ये सिर्फ वो डाटा है जो कि अकाउंटेड है। इसके बाद से बहुत से ऐसे नंबर ऑफ डेथ्स है, नंबर ऑफ किलिंग्स है, जिनके जो डाटाज है वो नाजी आर्मी ने जब उनको पता चला कि अब वो हारने वाले हैं तो उनको मिटा दिया, ताकि इस चीज़ के बारे में ज़्यादा लोगों को पता ना चले कि इतने ज़्यादा लोग हम लोग ने मारे हैं। तो ये 6 जो एक्सटर्मिनेशन कैंप थे उसके नाम है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इसमें जो ऑस्ट्विच वाला कैंप था ना, ऑस्ट्विच कॉम्प्लेक्स इसको कहा जाता था, ये काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से आप लोग कह सकते हो फेमस होता है। एक तरीके से ये सिग्नल ही हो जाता है, सिंबल ही बन जाता है बर्बरता का। इतने यहाँ पर स्टोरीज है इस तरीके की कि यहाँ पर स्टोरीज हैं कि ये एक तरीके से सिंबल ही बन चुका है बर्बरता का, एक आप लोग कह सकते हो कि मास किलिंग का, इस तरीके की चीज़ों का। ऑशविच पोलैंड में एक कैंप था इस तरीके का, 40 कैंप इसके अंदर थे। ये पूरा कॉम्प्लेक्स कहला जाता था। इसके अंदर 40 कैंप एक एक करके जर्मन के नाजीज जो थे उनने बनाया था, इसी तरीके से जो ज्यूस लोग हैं उनको मारने के लिए। आप लोग को पता होगा कि जो वर्ल्ड वॉर 2 की शुरुआत है वो जर्मनी के पोलैंड इन्वेजन के बाद ही से हुई थी। 1939 में जर्मनी ने जब इन्वेड करना शुरू किया पोलैंड पे, तभी ब्रिटेन ने जो वॉर है वो डिक्लेयर किया था जर्मनी पे। तो उसके बाद से ये जो वर्ल्ड वॉर है ये शुरू होती है और पोलैंड पे ये कैप्चर कर लेते हैं। और वहाँ पर जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि इस तरीके के जो कंसंट्रेशन कैंप है वो ये बनाते हैं। और जो भी इसके सर्वाइवर हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो इसके सर्वाइवर रह चुके हैं, जो किसी भी तरीके से बच चुके हैं। कुछ को तो आप लोग देखोगे तो नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है इसके बाद, इसमें होलोकॉस्ट के जो सर्वाइवर हैं उनको। तो जो भी ये सर्वाइवर है, जिस तरीके की पिक्चर, जिस तरीके की बर्बरता का वो जिक्र करते हैं, इसके बारे में बताते हैं, वो अगर आप लोग देखोगे ना, इसके बारे में थोड़ा भी आप लोग पढ़ोगे ना, तो आपके वो एक तरीके से आप लोग कह सकते हो कि रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लोगों को बोला जाता था कि उनको नहलाने के लिए, ताकि वो उनके ऊपर से कोई भी गंदगी हो वो साफ़ हो जाए, और ऐसे करके इनको कंसंट्रेशन कैंप में ले जाया जाता था। जिसके बाद जो साइनाइड गैस थी, उस गैस से इनकी जो डेथ होती है वो हो जाती है। काफ़ी ज़्यादा चिल्लाते हैं ये लोग, लेकिन कोई रुकता नहीं है। और इसके बाद भी, इनकी डेथ हो जाने के बाद भी इनकी जो बॉडीज़ है उनके साथ अगर आप लोग देखोगे ना, तो इतने गंदी तरीके से बर्बरता की जाती है कि आप लोग मानोगे नहीं। दरअसल इनकी जो बॉडीज़ होती है ना, उसमें से जो दांत होते हैं इनके, जो हेयर होते हैं इनके, इस तरीके की बाकी चीज़ जिसका इस्तेमाल किया जा सकता था वो निकाला जाता है और उसके बाद इनकी बॉडी को पूरा जला दिया जाता है। और फिर इनके जो एशेज होते हैं उनको फर्टिलाइज़र की तरह इस्तेमाल किया जाता है खेतों में। तो इस तरीके की इनह्यूमन चीज़ जो है वो हुई है ऑशविच में। और यहाँ पर अगर आप लोग देखो, ये जो मूवीज़ है, दोबारा इस पर हम लोग आ जाते हैं। जैसा कि मैंने इस movie में आप लोग को बताया कि वरुण धवन जो होते हैं, इनकी मैरिड लाइफ से ये उतना खुश नहीं होते हैं। इनकी मैरिड लाइफ में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही होती है इनकी इनके वाइफ के साथ। इसी को लेके इस movie के जो लीड एक्ट्रेस हैं जान्हवी कपूर, उनका एक आप लोग कह सकते हो डायलॉग है movie में। यहाँ पर आप लोग ये जो डायलॉग है ये देख सकते हो। इसमें इनने कहा है कि every marital life, sorry every relationship, इनने कहा है every relationship goes through Auschwitz. और आप लोग खुद ही सोचो, ये जो स्टेटमेंट है ये सुनने के बाद आप लोग खुद ही सोचो, आप लोगों को खुद ही थोड़ा बहुत अजीब लगा होगा कि इतनी बड़ी चीज़ का, इतनी आप लोग कह सकते हो कि बर्बरता वाली चीज़ का कंपैरिजन किया जा रहा है जो मैरिटल लाइफ है, जो रिलेशनशिप है एक हस्बैंड वाइफ में, उसमें थोड़े अप डाउन्स आ जाने से। ये कितना इनसेंसिटिव होने वाली बात है। हालांकि हर रिलेशन में मैं मानता हूँ अप एंड डाउन्स होता है, लेकिन क्या वो अप एंड डाउन्स ऑशविट्ज़ में जो हुआ उससे कंपेयर करने के लायक है, जिसमें 60 लाख 70 लाख लोग जो है वो मारे गए थे बहुत ही ज़्यादा बर्बरता से, आप लोग कह सकते हो। उससे क्या मैरिज लाइफ के अप एंड डाउन्स को कंपेयर करना ठीक है? कोई भी किसी भी कम्युनिटी के साथ इस तरीके की घटना हुई होगी और वो फिर ऐसा सुनेगी तो जाहिर सी बात है उसको बुरा लगेगा ही कि एक छोटी सी मैरिज लाइफ में जो अप एंड डाउन्स होते हैं उससे हम लोग को कंपेयर किया जा रहा है हम लोग के साथ जो हुआ था। इसका मतलब ये कितनी छोटी चीज़ समझ रहे हैं जो हम लोग के साथ हुआ था उसको। 6-7 मिलियन जो मैंने आप लोग को बताया ओवरऑल रहे थे कंसंट्रेशन कैंप में, उसमें से सिर्फ आप लोग ऑशविट्ज़ में देखोगे ना तो अकेले 10 लाख यानी 1 मिलियन लोग तो यहीं पर मारे गए थे। तो ये 1 मिलियन के लोगों की डेथ को कंपेयर कर रहे हैं अपनी जो मैरिज लाइफ में इनके अप एंड डाउन्स आ गई है उससे। और इसके बाद सिर्फ यही नहीं, एक और डायलॉग है इस movie में कि हम सब के अंदर होता है हिटलर, क्योंकि हम सब थोड़ा बहुत ग्रीडी है। ये आप लोग देखोगे ना तो बिना मतलब के इन सब डायलॉग्स का इस्तेमाल किया गया है। कोई भी ज़रूरत इस डायलॉग को इस्तेमाल करने की नहीं थी, लेकिन उसके बाद भी ये किया गया है, जो कि आप लोग कह सकते हो कि एक बहुत ही बड़ा बेवकूफ़ी करने के बराबर है। मैं समझ नहीं पा रहा कि आखिर इन सब चीज़ों का इस्तेमाल इसमें किया ही क्यों गया। हो सकता है कि जो डायरेक्टर हो नितेश तिवारी, उनको लग रहा होगा कि थोड़ा इंटेलेक्चुअल बन दिखना ज़रूरी है इस movie के लिए, इसलिए उनने ऐसा दिखाने की कोशिश की होगी कि हमें हिस्ट्री के बारे में थोड़ा नॉलेज। लेकिन इस तरीके के डायलॉग का इस्तेमाल करके, इतना ज़्यादा इनसेंसिटिव वे में इसका इस्तेमाल करके उनने खाली यही दिखाया कि वो हिस्ट्री के हो सकता है थोड़ी बहुत नॉलेज रखते हों लेकिन उसको समझते नहीं हैं। इसी पे अगर आप लोग देखो तो इसराइल के जो एम्बेसडर है उनने अभी ट्वीट किया है और उनका जो ट्वीट है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इसराइल के एम्बेसी जो है उसका भी ट्वीट आप लोग देख सकते हो, दोनों यहाँ पर है। इसराइल के जो एम्बेसडर है उनका कहना है ये है कि टर्मिनोलॉजीज़ का और सिंबोलिज्म का बहुत ही गलत इस्तेमाल किया गया है इस movie में, और जिस तरीके से होलोकॉस्ट को ट्रिवलाइज किया गया है वो देख के काफ़ी ज़्यादा हर्ट इनको फील हुआ है, ऐसा ये कहते हैं। काफ़ी ज़्यादा ये डिस्टर्ब हुए हैं। साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि होलोकॉस्ट के बारे में या फिर इस तरीके की चीज़ों के बारे में जो इन लोगों को कम्प्लीटली नहीं पता है उनको ज़रूरत है अपने आप को एजुकेट करने की इस लाइन में। इसराइल की एम्बेसी का भी जो स्टेटमेंट है उसको भी आप लोग ये कह सकते हो कि इसी तरीके का कुछ स्टेटमेंट है। उनने भी कहा है कि काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ है हम लोग इस तरीके की चीज़ों के होने के बाद। और हालांकि इनने ये कहा है कि हम लोग जानते हैं कि इसके पीछे कोई गलत इंटेंशन नहीं, लेकिन उसके बाद भी इस तरीके की चीज़ों का इतना इनसेंसिटिव वे में इस्तेमाल करना गलत है। आगे इनने ये भी लिखा है कि हमारी जो एम्बेसी है वो लगातार कोशिश कर रही है कि इस तरीके के एजुकेशन मटेरियल जो है वो प्रोवाइड होने चाहिए किसी कंट्री में, ताकि वो होलोकॉस्ट और इस तरीके की चीज़ों के बारे में अच्छे से नॉलेज जो है वो एक्सेप्ट कर सके, एक रियल नॉलेज जो है वो एक्सेप्ट कर सके, और इसकी जो ग्रेविटी है, इस सिचुएशन की जो सेंसिटिविटी है उसको समझ सके। तो ये है पूरा इशू जो कि चल रहा है। और यहाँ पर अगर आप लोग देखो तो आप खुद ही सोचो, इस तरीके की चीज़ अगर कुछ इंडियंस के साथ या हिंदूज़ के साथ होती, मैं खुद एक हिंदूज़ हूँ, उनके साथ होती और उसके बाद इस तरीके की movie कहीं पर बनती, तो क्या इंडिया में उसके अगेंस्ट में आवाज़ नहीं उठती? बिल्कुल उठती। लेकिन उसके बाद भी अगर आप लोग देखो तो इसराइल के एम्बेसडर ने, एम्बेसी ने कहीं से भी इस movie को बैन करने की बात नहीं की। हालांकि उनने ये कहा है कि इसको हम लोग कंडेम करते हैं, हम लोग डिस्टर्ब है इससे और इसके बारे में हम लोग और लोगों को एजुकेट करेंगे। तो इसके बाद भी आप लोग कह सकते हो कि इनने इसको बैन करने की बात नहीं की है, जो कि सेंसिबल माइंड का शो करता है। बैन करने से क्या हो जाता है, उससे अच्छा है कि होलोकॉस्ट के बारे में अच्छे से लोगों को बताओ, क्या हुआ था लोगों को बताओ, ताकि फ्यूचर में इस तरीके की चीज़ें कभी ना हो पाए। तो ये था पूरा वीडियो गाइज, आपकी क्या राय है इसमें मेरे को बताइएगा। I hope video आपको अच्छा लगा होगा, इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.